न्यूज में हूं आपके साथ उमेश पाल। मैं वार्ड नंबर दो सौ पचास सभापुर वार्ड में हूं, जहां आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी हैं वीरेंद्र गुप्ता फौजी। और आज आखिरी दिन है, कुछ ही घंटों में चुनाव प्रचार प्रसार बंद हो जाएगा, पांच बजे समथिंग बंद हो जाएगा। और आज दमखम दिखाने का और लोगों से अपनी बात समझाने का और समझने का एक आखिरी दिन है, कुछ ही घंटे बचे हैं। तो मैं जानना चाहूंगा कि वीरेंद्र गुप्ता फौजी जी, आज आखिर आखिरी दिन है, लोगों के बीच में किस तरह की बात हो रही है और क्या चल रहा है?
देखो, लोगों में एक तरफा यही मैसेज है कि पूरे दिल्ली में केजरीवाल की सरकार एमसीडी में बन रही है। पूरी जनता ने परिवर्तन का मूड बना दिया है और वही मूड हमारे विधानसभा के पांचों वार्ड में है, हमारे वार्ड सभापुर में भी है। सारा सारा जो है परिवर्तन हो चुका है। परिवर्तन चाहते हैं। हर आदमी कूड़े से त्रस्त है, भ्रष्टाचार से त्रस्त है, घर बनाने पे जो उगाही होती थी उससे त्रस्त है। यहाँ पे निगम पार्षद, विधायक, सांसद तीनों भाजपा के हैं और इन तीनों ने मिलकर के हमारी कॉलोनी को नरक बना दिया है। अब इस नरक से जनता मुक्ति चाहती है और पूरी जनता ने भारी समर्थन दिया है। हर गली में जहां भी हम जा रहे हैं लोग यही कह रहे हैं कि भारी मतों से आप जीत रहे हैं और सबका, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे युवा हो, चाहे महिला हो, सबका व्यापक समर्थन मिल रहा है और भारी मतों से आम आदमी पार्टी जीत रही है। हम लोग एमसीडी में आ रहे हैं।
वीरेंद्र गुप्ता जी, अगर हम बात करें जिस तरह से जो आकलन आज आ रहा है, क्या लग रहा है बसपा से आपको नुकसान है?
बसपा से हमें पूरा कुछ भी नुकसान नहीं है और किसी से नुकसान नहीं है। नुकसान जो है वो भाजपा का है। बसपा का भाजपा आ, का बसपा भाजपा का नुकसान कर रही है, निर्दलीय प्रत्याशी भी भाजपा का नुकसान कर रहे हैं, भाजपा वाले आपस में लड़ रहे हैं। आम आदमी पार्टी एकजुट है और एकजुट होकर के हम लोग चुनाव जीत रहे हैं।
क्या लग रहा है उसका बेनिफिट आपको मिलेगा?
बेनिफिट तो हमें मिल ही रहा है, हमें तो इनके कर्मों का फल मिल रहा है। जो इन्होंने कर्म किए हैं, पंद्रह साल नरक बनाया है, उसका फल मिल रहा है।
वीरेंद्र गुप्ता जी, आप गरीबी को अच्छी तरह से जानते हैं और गरीबी को दर्द को भी अच्छी तरह से जानते हैं। क्या लगता है ये लेंटर माफिया और ये करप्शन जो चल रहा है, एमसीडी से करप्शन बंद होगा?
बिल्कुल, देखिए, इन्होंने जनता को कुछ तो दिया नहीं, कूड़ा करकट नरक के अलावा दिया नहीं। इसके अलावा घर, जब कोई गरीब घर बनाता है, नगर निगम के कर्मचारी, दलाल सब लोग वहां पहुंच जाते हैं, उगाही करते हैं। हम हमारी सरकार एमसीडी में बन रही है। केजरी हमारे मुख्यमंत्री केजरीवाल जी ने संकल्प लिया है, हमने भी यहाँ से संकल्प लिया है। हमारे निगम पार्षद बनने के बाद जब भी कोई गरीब गरीब घर बनाएगा, किसी दलाल की औकात नहीं है वहाँ आके एक रुपया मांग सकेगा। ये हम जनता को भरोसा दिए हैं, करके दिखाएंगे।
वीरेंद्र जी, जो आप कह रहे थे कि करप्शन, कहाँ तक है करप्शन?
करप्शन तो इतना है, एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि हमें एम सी डी में पैसा नहीं मिल रहा है, केजरीवाल पैसा नहीं देगी, दूसरा तरफ इनके निगम पार्षद जो भी रहे वो अरबपति करोड़पति बनते जा रहे हैं, फिर कहाँ से पैसा आ रहा है इनके पास? ये करप्शन नहीं है तो और क्या है? कहाँ से आया इनका पैसा?
सैलरी सैलरी तो होती नहीं इनकी।
सैलरी होती नहीं तो पैसा इनके पास कहाँ से आया? जिसके पास पिछले चुनाव में दस लाख रुपए नहीं थे, आज वो दस करोड़ का मालिक बन गया, कहाँ से बन गया? तो लूट ने जनता को लूटा है, पूरी एम सी डी को कंगाल बनाया इन्होंने, कर्मचारियों की पेमेंट नहीं दिया इन लोगों ने। तो हमारी सरकार है, हर कर्मचारी को समय पे पैसा मिलेगा और पूरा काम होगा और कोई भी करप्शन नहीं होगा, जनता की सच्चे दिल से सेवा होगी।
सोनाली, आपने विगत कई महीनों से, क्या मैं साल से देख रहा हूँ कि साक्षी के साथ आप लगे रहते हो, मेहनत करते रहते हो, और ये चुनाव प्रचार का ये लास्ट टाइम है, आज पाँच बजे चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा, क्या लगता है?
इस बार आम आदमी पार्टी ही आ रही है, अरविंद केजरीवाल जी आ रहे हैं। देखिए, पिछले पंद्रह सालों से एम सी डी में भाजपा राज कर रही है, इन लोगों ने कोई काम नहीं किया है, पब्लिक बहुत ज़्यादा इन लोगों से परेशान हो चुकी है। तो इस बार आम आदमी पार्टी को ही लेकर आएंगे। आम आदमी पार्टी ने बहुत काम किया है, सोनिया विहार में नहीं ही नहीं किया है, पूरी दिल्ली में किया है। और सोनिया विहार में मौका मिलता तो यहाँ पर भी सारा काम होता, पर इन लोगों ने अब पब्लिक चाहती है कि एक मौका अरविंद केजरीवाल जी को दिया जाए ताकि यहाँ पर भी विकास हो सके।
आपका क्या नाम है?
शिवानी शुक्ला।
आप शिवानी जी, महिलाओं की अगर हम बात करें, लड़कियों की, तो आखिरकार महिलाएं आम आदमी पार्टी को वोट करेंगी या नहीं करेंगी?
ज़रूर करेंगी, क्योंकि मैं भी एक महिला हूँ और मैं यहाँ पे पहले मैं कहीं पे जॉब नहीं कर रही थी, पैसों की मतलब किराया ही इतना ज़्यादा था बस का और हर जगह का।
क्यों?
लेकिन उसके बाद अब मैं नोएडा खुद जाती हूँ जॉब करने, अकेले, वो भी बस में बैठ के, और मेरा कोई भी किराया नहीं लगता। इस चीज़ की मुझे बहुत खुशी होती है कि अब जो मैं कमा पा रही हूँ उसको मैं अपने घर में लगा पा रही हूँ, ये नहीं कि सारा किराए में ही बर्बाद हो जा रहा है। तो वो पैसे मेरे बच रहे हैं और मैं उसको और जगह यूज़ कर पा रही हूँ। और ये बहुत महिलाएं, बहुत सी महिलाएं, मैं बस में जाती हूँ तो देखती हूँ बस में आज ज़्यादातर महिलाएं जॉब कर रही हैं, सारी लड़कियाँ जॉब कर रही हैं दूर दूर जाके। तो इसीलिए कर पा रही हैं क्योंकि बस में अब किराया नहीं लगता, हम लोगों के लिए फ्री है बस, तो वो और कहीं ना कहीं उसको अपने घर में यूज़ कर पा रही हैं।
आ, और इस बार आ,
अच्छा मौर्य जी, एक चीज मैं आंकड़न से अगर पूछ लूं कि आ, समाज के हिसाब से और ओ बी सी के हिसाब से आम आदमी पार्टी को ओ बी सी जो वर्ग है वो क्या वोट करेगा?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कर रहा है इस बार।
किन कारणों से?
ये आ, एक तो हमारे आ, समाज से ओ बी सी से आते हैं और आज तक किसी पार्टी ने ओ बी सी को टिकट नहीं दिया था। ये पहली बार ऐसा है कि हमारे आम आदमी पार्टी ने ओ बी सी को दिया है टिकट।
हम्म
तो ओ बी सी
नहीं, ओ बी सी की अगर बात करें तो कांग्रेस से भी जो प्रत्याशी वो ओ बी सी है।
नहीं, आम आदमी पार्टी का ओ बी सी का एक चेहरा ये है कि ये फौज में है फौजी हैं और पहले देश के लिए लड़े थे, आज ये आ, समाज के लिए और जनता के लिए खड़े हुए हैं।
हम्म
और जो पंद्रह साल से भाजपा ने नरक बनाया हुआ है सोनिया विहार को और ये सभापुर के वार्ड को, तो उस समस्या के समाधान के लिए हम लोग फौजी को सपोर्ट कर रहे हैं और पूरी जनता सपोर्ट कर रही है फौजी को। और फौजी के चेहरे पे जो उन्होंने काम किया है ग्राउंड पे, तो इसलिए और हमारा समाज भी इनको पूरा पूरी तरह से सपोर्ट कर रहा है तन मन धन से।
हमारे साथ नीरज जी हैं और नीरज जी कई चुनाव लड़ चुके हैं और लड़ा चुके हैं और काफ़ी एक्सपीरियंस रहा आम आदमी पार्टी का। शुरुआत से जब पार्टी बनी तो नीरज जी काम करते आए हैं और नीरज जी ने कपिल मिश्रा को भी चुनाव लड़ाया था जो आम आदमी पार्टी मंत्री रहे और आज बीजेपी में है। लेकिन आखिरकार एक्सपीरियंस की बात करें तो नीरज जी को बहुत सारे आंकड़े आते हैं। इस चुनाव में क्या लगता है नीरज जी,
इस चुनाव में सोनिया विहार वार्ड दो सौ उनचास वार्ड और दो सौ पचास सभापुर वार्ड, ये दोनों वार्ड हम जीत रहे हैं। जो पीछे
किस आंकड़ों में अगर हम दो सौ पचास सभापुर वार्ड की बात करें तो वीरेंद्र जी का आंकड़ा और टक्कर किससे रही?
जहाँ तक है लगता है मुझे जो वोट परसेंटेज बढ़ेगी ना वो बी एस पी से बनेगी, भाजपा तो नीचे है ना, ना बिल्कुल नहीं है ना।
आपकी लड़ाई बीजेपी से नहीं है बिल्कुल भी टक्कर नहीं है। लवलेश से
निर्दलीय की क्या वैल्यू है, निर्दलीय क्या
कांग्रेस भी दमखम लगा रही है,
सार किसी से टक्कर नहीं है। आम आदमी पार्टी क्लीन शिप है यहाँ पर, और जितनी भी जो माहौल है जहाँ भी जा रहे हैं आ रहे हैं देख रहे हैं कि एक तरफ से झाड़ू को टक्कर उससे भी नहीं है भाई, ये कि सेकंड पोजीशन पे हाथी आ सकता है।
तो झाड़ू की टक्कर हाथी से। नीरज जी, हाथी वजन में भारी होता है और झाड़ू
नहीं, झाड़ू ही चल रही है, झाड़ू चल रही है। और मेन दिक्कत, मेन जो चीज़ है ना, जहाँ भी गलियों में जाते हैं बात करते हैं लोगों से, सबका मूड है कि झाड़ू को जिता दो। जो पहले कमियां जो हुई हैं, आज माहौल लगभग वही है जब स्टार्टिंग में कपिल मिश्रा को जिताया था, इलेक्शन लड़ाया था, उससे अच्छा माहौल है आज की डेट में। और हाँ, दोनों वार्ड जीत रहे हैं, क्योंकि दो वार्ड में देख रहा हूँ, दोनों वार्ड जीत रहे हैं।
आप आप वार्ड जीत रहे हैं भैया जी। आप काफ़ी मेहनत की है इस चुनाव में और आपकी साख भी इस चुनाव में दाव पे लगी हुई है, क्या मानते हैं?
जनता को बहुत प्यार मिल रहा है, हर समाज हर तबके का बहुत प्यार मिल रहा है और वोट अरविंद केजरीवाल जी को सीधा मिल रहा है। फौजी हमारे चुनाव लड़ रहे हैं, फौजी भैया पहले देश की सेवा करते रहे, अब प्रतिनिधि बन के सभापुर वार्ड की और जनता की सेवा करेंगे। बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, सारे समाज का प्यार मिल रहा है, आप देख ही रहे होगे, बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है और मैं जीत रहे हैं पक्का।
पक्का?
मैं सभापुर वार्ड की जनता से भीख मांगना चाहती हूँ इस क्षेत्र के विकास के लिए कि इस बार पंद्रह साल आप लोगों ने इस निकम्मी भाजपा को दे दिया जिसने आपको कूड़े के अलावा कुछ भी नहीं दिया, और लिंटर माफियाओं को इन लोगों ने करोड़पति अरबपति बना दिया। तो इस बार अरविंद केजरीवाल जी को, मेरे पापा बिजेन्द्र गुप्ता फौजी जी को मौका दीजिए। मैं आपसे वादा करती हूँ, जो काम आज तक एन सी डी में सभापुर वार्ड में नहीं हुए वो सारे काम हम करके दिखाएंगे। बस मेरे इतनी अपील है कि एक मौका आम आदमी पार्टी, अरविंद केजरीवाल, बिजेन्द्र गुप्ता फौजी झाड़ू पर दीजिए।
जी, आपका नाम विकास है, लेकिन यहाँ क्या लगता है इस वार्ड में विकास हुआ है?
देखिए, वीरेंद्र फौजी जी है, इन्होंने फौज में भी फौज में देश की रक्षा करी है और मुझे पता है कि अब दो सौ पचास वार्ड को ये नंबर वन वार्ड बनाएंगे और इनमें काबिलियत भी है। हम हमने कोविड के टाइम में भी देखा है और लगातार समाज के लिए काम करते रहते हैं और लोगों का प्यार भी मिल रहा है और हमें पूरा भरोसा है कि इस बार हम आज बहुत अच्छे वोटों से जीतेंगे। हम।
मैं देख रहा हूँ लगातार चुनाव में आप भी काफी मेहनत कर रहे हैं, क्या लग रहा है वीरेंद्र जी की किस तरह से जीत हासिल होगी?
देखो, हम अपने वार्ड को जानने के लिए दिन रात लगे हुए हैं और हमें पूरा विश्वास है अब की बार जनता ने मूड बना लिया है। ढाई सौ वार्ड को फौजी जी के नेतृत्व में जा रहा है और मैं यही अपील करूंगा अपनी वार्ड की क्षेत्रवासियों से कि अब की बार हमारे फौजी को इतने बटन दबाएं और भारी मतों से विजय बने, मेरी यही उम्मीद है।
विनोद आओ। हाँ भाई साहब ले लें। क्या लग रहा है?
इस बार तो झाड़ू पक्का, फौजी साहब है।
पक्का? क्यों?
देखो, फौजी साहब कोरोना में घर घर में रेशन पहुंचाया था कि कोई नहीं निकाला था, फौजी साहब निकाला था। बाकी कोई भी कुछ काम होता तो फौजी साहब पहले आता, चाहे सुबह फोन करो शाम को फोन करो, बिल्कुल ईमानदार छवि है। इस बार तो झाड़ू चलेगा पक्का, दो सौ पचास वार्ड।
पक्का